तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope सब बढ़िया होंगे और अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। तो दोस्तों आज का टॉपिक स्टार्ट करने से पहले हम कल के पहले थोड़े से डाउट सॉल्व कर लेते हैं, जो हमने कुछ हमारे ऑफलाइन के बच्चे हैं जिनसे हमने डिस्कस किया था। छोटे मोटे डाउट्स हैं, वो डिस्कस कर लेते हैं, फिर हम कल का रिवाइज़ करेंगे क्विकली, उसके बाद हम आज का सेशन स्टार्ट करेंगे। आज का सेशन हो सकता है थोड़ा लंबा चलेगा क्योंकि आज हमें मोस्ट ऑफ the चीज़ें कवर करानी है और अब हमारा आ, पढ़ने का भी तरीका थोड़ा सा और चेंज होगा। ठीक है, हम एक एक लाइन बाय लाइन नहीं पढ़ेंगे, हम इम्पोर्टेंट चीज़ों को हाईलाइट करेंगे, समझेंगे सब कुछ, सिर्फ जो आपको वर्ड्स हैं वो हाईलाइट करके आपको बताया जाएगा। ठीक है, और आपको रीड आउट करना है, लेकिन वो आपको सेल्फ रीड आउट करना है। तो पहला डाउट ये आया था, हाँ सर एविडेंस में परसुएसिव एविडेंस और कंक्लूसिव एविडेंस जो हमने पढ़ा था, कहाँ पढ़ा था हमने, ये देखो परसुएसिव एविडेंस और कंक्लूसिव एविडेंस एक बार और समझा दीजिए। तो इसको मैंने ये भी कहा था कि ये अभी आगे आएगा, इस पर एक क्वेश्चन भी आता है <laughs> सॉरी I am sorry इस पर एक क्वेश्चन आता है, मैं वो क्वेश्चन ही करा दूंगा, वो आज मैंने ऐड करवा दिया है टीम से। ठीक है, टेंशन ना लो उसको। सेकंड क्वेश्चन है sir, sufficient and appropriate evidence क्या होता है? देखो दोस्तों, एज एन ऑडिटर, ऑडिटर के हिसाब से सफिशिएंट और अप्रोप्रिएट ऑडिट होना, एविडेंस होना चाहिए, सबूत होना चाहिए। सफिशिएंट क्या होता है? सफिशिएंट डिनोट करता है क्वांटिटी से, ठीक है, अप्रोप्रिएट डिनोट करता है क्वालिटी से। सेल्स का अगर एक बिल भी है तो वो चलेगा, तो वो सफिशिएंट है, एक बिल भी बहुत है। ठीक है, अगर एक्सपोर्ट का बिल है, कस्टम का बिल है, तो वहाँ पे तीन डॉक्यूमेंट जाते हैं, एक ही बिल तीन तरीके से जाते हैं, तो हमें वो तीनों चीज़ें चाहिए होती हैं। बिल जाता है, बिल ऑफ एंट्री जाती है, फिर उसका क्या बोलते हैं रिलीजिंग एक डॉक्यूमेंट होता है वो जाता है। ठीक है, तो तीनों डॉक्यूमेंट चाहिए, तो वहाँ पे तीन चाहिए, यानी तीन डॉक्यूमेंट सफिशिएंट है। ठीक है, और अप्रोप्रिएट यानी वो क्वालिटी होनी चाहिए उसमें, उस चीज़ की, कि अगर सेल्स का डॉक्यूमेंट है तो वो डॉक्यूमेंट में ही सारी चीज़ें हैं ना, सब कुछ मेंशन है ना, उसमें सब कुछ आ गया, उसमें जी एस टी नंबर भी आ गया पार्टी का, उसमें अमाउंट भी लिखा हुआ है, उसमें टैक्स भी आ रहा है, एड्रेस भी आ रहा है, तो सब कुछ उसमें मिल गया ना, सारे एविडेंसेस उसमें आ गए ना, तो अप्रोप्रिएट है हमारे लिए। ठीक है, तो ऐसा सबूत जो सफिशिएंट भी हो, अप्रोप्रिएट भी हो, ऑडिटर को वो चाहिए होते हैं अपनी ओपिनियन देने के लिए। ठीक है, थर्ड पॉइंट आया था, थर्ड पॉइंट ये था कि हमारी बुक में जो हमने आपको बुक कहा है रेफर करने के लिए <coughs> सॉरी <coughs> उसमें कहीं कहीं पे स्टैंडर्ड्स ऑफ Auditing के रेफरेंस दिए हुए हैं। जैसे एविडेंस का एस ए है, एस ए यानी standards on auditing, S A five hundred, S A five hundred में एविडेंस के बारे में चीज़ें बताई हैं, तो आपको एस ए याद रखने की ज़रूरत नहीं है। इसीलिए जो हमने आपको डॉक्यूमेंट बना के दिया है, जो भी हमने आपको प्रेजेंटेशन में इंक्लूड करके दिया है, उसमें एस ए का रेफरेंस नहीं है, उसकी ज़रूरत नहीं है आपको, ठीक है। सर क्लास लगभग कितने टाइम की होगी और लगभग लगभग कितनी क्लासें होंगी? क्लासें मैं बता ही चुका हूँ, लगभग अप्रैल एंड में एंड तक आपकी क्लासें कंप्लीट होंगी। <coughs> कोशिश यही रहेगी थर्टी फाइव क्लासेस के अराउंड हो जाएं कंप्लीट, मोर और लेस, क्योंकि स्टार्टिंग के क्लासेस में हमने टाइम दिया था ज़्यादा। अब हमारा पेस थोड़ा फास्ट होगा और आपको रीडिंग करनी होगी, ठीक है। समझाने का काम सारा मेरा है और ये भी कैसे पढ़ना भी कैसे है वो भी मैं बताऊंगा, लेकिन रीड आउट आपको करना पड़ेगा एक बार। जब तक पढ़ेंगे नहीं तब तक आपको समझ में नहीं आएगा कि एग्ज़ाम में कितना लिखना है, उसको बड़ा कैसे करना है, ठीक है। और टाइमिंग होगी लगभग लगभग डेढ़ घंटे की एक क्लास की, डेढ़ घंटे से कम ही रखेंगे, बट आप मान के चलिए अगर डेढ़ घंटा भी हो जाए तो कोई इशू ना हो, क्योंकि कंटेंट बहुत है पढ़ाने के लिए। आपको ऑडिट सब्जेक्ट <coughs> लगता है कि आप कर लेते हो, बट आपको बहुत सी चीज़ें आप ऊपर ऊपर से करके चले जाते हो जो आपको नहीं करना चाहिए। एक मिनट, ठीक है, चलिए तो एक बार अब ये कुछ क्वेश्चंस थे जो बच्चों के मन में आ रहे थे, एक बार हम पिछली क्लास का रिवाइज कर लेते हैं जल्दी से, बहुत फास्ट करेंगे हम। लास्ट क्लास में हमने पढ़ा था प्रिंसिपल ऑफ Auditing से <coughs> ऑडिट से, I am sorry right, principle of audit में हमने पढ़े थे छः पॉइंट। एक था इंटेग्रिटी, इंटेग्रिटी में आपको ध्यान रखना है ऑनेस्टी होनी चाहिए, डिलीजेंट होना चाहिए, रिस्पॉन्सिबल होना चाहिए ऑडिट, ऑडिट ईमानदारी से होना चाहिए, कहने का मतलब ये है। बाकी आपको एक दो तीन ये वर्ड याद रखने हैं, एच से ऑनेस्ट, डी से डिलीजेंस, are से रिस्पॉन्सिबिलिटी, ठीक है। फेयर प्रेजेंटेशन, सब कुछ फेयर होना चाहिए, साफ साफ प्रेजेंट किया होना चाहिए। ऐसे नहीं है कि कुछ वर्ड्स आपने छोटे छोटे लिख दिए, लिखना है कहीं और, रिपोर्ट में ओपिनियन पैराग्राफ होता है टॉप पे, ओपिनियन पैराग्राफ आपने नीचे कर दिया, ऐसे नहीं करना। जिसकी जहाँ पे जगह है उसको उतना ही लिखना है और उसी जगह पे लिखना है। सब कुछ फेयरली प्रेजेंट आप करें अपनी ऑडिट रिपोर्ट में, ठीक है। ड्यू प्रोफेशनल केयर, जब आप ऑडिट करोगे तो प्रोफेशनली ऑडिट करना है, उसके केयरली केयरफुली और प्रोफेशनली करना है, हवा में नहीं करना चीज़ें। आप सीए हो, आप ऑडिटर हो, आपको तरीके से ऑडिट करना है, अपनी स्किल्स लगानी है, आपका जो एक्सपीरियंस है, जो जजमेंट लगाना है, आपने जो पढ़ा है, ठीक है, कॉम्पिटेंस यानी सीए हो, सीए की चीज़ों में जो आपने पढ़ा होगा ना सब कुछ, वो लगा के आपको ऑडिट करना होता है।
कॉन्फिडेंशियलिटी, कॉन्फिडेंशियलिटी जो भी ऑडिट के दौरान हमने डॉक्यूमेंट सबूत इकट्ठे किए हैं ऑडिटर ने, वो किसी तीसरे आदमी को नहीं देने जब तक किसी लॉ में ना लिखा हो, ठीक है, कंपनीज एक्ट में ना लिखा हो, आर बी आई के एक्ट में ना लिखा हो, इनकम टैक्स के एक्ट में ना लिखा हो <coughs> सॉरी, तब तक आपको किसी तीसरे आदमी को नहीं बताना, ठीक है। इंडिपेंडेंस हमने डिस्कस कर ही लिया था कि बिना किसी के दबाव में आके। एविडेंस बेस्ड अप्रोच, ऑडिट हमेशा सबूतों के बेस पे होगा, ऐसा ही नहीं आप किसी को गलत ठहरा दोगे, आपके पास कोई तो सबूत होगा ही ना। रही बात persuasive evidence and conclusive evidence, ये हमने डिस्कस डिस्कस कर ही लिया था कि कंक्लूसिव एविडेंस होता है हंड्रेड परसेंट करेक्ट और परसुएसिव एविडेंस होता है हंड्रेड परसेंट से कम करेक्ट। ये तो कॉन्सेप्ट है, लेकिन लिखना कैसे है वो भी आज डिस्कस कर लेंगे हम at the end of the class. Advantages में क्या क्या फ़ायदे होते हैं ऑडिट करवाने के। जो मालिक होते हैं, इन्वेस्टर्स होते हैं, पहला पॉइंट, उनको एश्योरेंस मिल जाती है, ठीक है, कि हाँ भाई सब कुछ ठीक है। सेकंड, एरर और फ्रॉड, ये निकल के बाहर आ जाते हैं, जो भी गलतियां हैं कंपनी में, जो कि फ्रॉड चल रहे हैं वो भी बाहर आ जाएंगे निकल के। तीसरा, इंडिपेंडेंट व्यू मिल जाता है, एक एक तीसरे बंदे का व्यू मिल जाता है। जैसे हम बचपन में कॉपी चेक कराते थे ना कि यार दोस्त तू करियो मेरी मेरा आंसर चेक, उसके हिसाब से आपके नंबर कम आ रहे हैं, तो एक तीसरे बंदे का भी पॉइंट ऑफ व्यू मिल जाता है कि क्या सही है क्या गलत है। मॉरल चेक, इससे एक मॉरल भी चेक हो जाता है अपनी हमारी कंपनी के लोगों का कि आ, वो सही काम कर रहे हैं, वो फ्रॉड तो नहीं कर रहे, चोरी चकारी तो नहीं कर रहे, कंपनी का डेटा तो नहीं निकाल रहे। स्टेक होल्डर कॉन्फिडेंस, जब ऑडिट हो जाता है तो स्टेक होल्डर्स को सबको एक कॉन्फिडेंस आ जाता है कि हाँ भाई कंपनी में काम सब बढ़िया से हो रहा है। नेक्स्ट लिमिटेशंस, लिमिटेशन तीन तरह के लिमिटेशंस थी कि यार ऑडिट करवाने के लिए पैसा लगता है दोस्त, ठीक है, ऑडिट फ्री में तो करेगा नहीं सी ए आके, उसके लिए पैसा लगेगा, ठीक है, तो कॉस्टली होता है। दूसरा टाइम फैक्टर। <coughs> अब यार एक चीज़ बताओ, दोनों दोनों एंगल से, कंपनी के एंगल से भी और ऑडिटर के एंगल से भी, कंपनी को भी सारा डेटा एक साथ देना पड़ता है, ठीक है, उसका भी समय ख़राब होता है, और मेन यहाँ पे ऑडिट के एंगल से है, ऑडिटर के एंगल से पूरे साल का डेटा कुछ हफ्तों में कम ख़त्म करना होता है। इवन कभी कभी कुछ दिनों में भी बोल देते हैं। क्लाइंट लास्ट में डॉक्यूमेंट देता है, सितंबर लास्ट की डेट होती है तीस सितंबर की ऑडिट करने की। कई बार क्लाइंट क्या करता है, आपको बीस दिन पहले डॉक्यूमेंट देता है सारे कि सर अब हमने अपनी बुक्स कंप्लीट कर ली हैं, अब आप आके ऑडिट कर दीजिए, ठीक <clears throat> है, तो टाइम की कमी होती है। Last, inconclusive evidence. <clears throat> वही जो हमने परसुएसिव पढ़ा था, परसुएसिव एविडेंस होता है। कई बार होता, क्या होता है कि एविडेंस, सबूत हम हंड्रेड परसेंट ढूंढ नहीं पाते। मैनेजमेंट जो कंपनी के लोग हैं उन्होंने सबूतों को इस तरह से मैनिपुलेट किया होता है कि हम ढूंढ ही नहीं पाते, ठीक है। इसीलिए हम बोलते हैं हंड्रेड परसेंट ऑडिट पे, मतलब ऑडिट में हंड्रेड परसेंट चीज़ों पे हम रिलाय नहीं कर सकते। हंड्रेड परसेंट ऑडिट हमेशा सक्सेसफुल नहीं होता। चलो आज स्टार्ट करते हैं अपना टेक्निक्स ऑफ ऑडिट। अब Auditing में कैसे कैसे ऑडिट आप कर पाते हो, करते कैसे कैसे ऑडिट जी? आपको एरर और फ्रॉड ढूंढना था, सेकंड ऑब्जेक्टिव था ना, गलतियां ढूंढना और फ्रॉड ढूंढना। अब वो ढूंढोगे कैसे, टेक्निक से कौन कौन सी लगाओगे, तो वो अब हम पढ़ेंगे। पांच तरह की टेक्निक दे रखी हैं। <coughs> सॉरी आज थोड़ा सा तबीयत डाउन है, प्लीज़ मैनेज करना, I hope आपको दिक्कत नहीं होगी। <coughs> पहला पॉइंट, आप क्या करते हो, डॉक्यूमेंट्स एंड रिकॉर्ड को चेक करते हो। सबसे पहले सबसे बेसिक चीज़ तो यही करते हो ना ऑडिट में, जाते हो डॉक्यूमेंट जो भी कंपनी के पास होते हैं, बुक्स ऑफ अकाउंट्स होते हैं, या फिर <laughs> आपके पेपर्स होते हैं, कुछ मीटिंग्स के मिनट्स होते हैं, बहुत सी चीज़ें होती हैं। तो आप डॉक्यूमेंट वगैरह रिकॉर्ड वगैरह चेक करते हो ना, सबसे बेसिक तरीका तो यही है ऑडिट का। Second point, physical examination. Physical examination generally आप कहाँ करते हो? फिजिकली जाके, खुद से जाके देखते हो कहाँ पे। जैसे स्टॉक हो गया, माल पड़ा है जी गोदाम में, आपके पी एंड एल के अकॉर्डिंग या फिर आपके स्टॉक रजिस्टर के अकॉर्डिंग माल है दस लाख का, आप गोदाम में आपने जाकर खुद देखा कि यार यहाँ पे तो आठ ही लाख का माल पड़ा है, या फिर यहाँ पे बारह लाख का माल पड़ा है, आपने तो दस लाख का दिखा रखा है, ठीक है। तो फिजिकली जाके आपने देखा। इसी तरह हम एग्जाम्पल लिख सकते हैं फिक्स एसेट्स का। फिक्स एसेट्स का एग्जाम्पल हमने लास्ट क्लास में भी लिया था कई बार कि बुक्स में तो दिखा रखा है कि आपने मशीनरी खरीद ली एक, आपने खर्चा दिखा दिया कि हमने एक नई मशीनरी खरीद लिया जी बीस लाख की, लेकिन आप जब गोदाम में गए, सॉरी जब फैक्ट्री में गए तो आपने देखा कि यार कोई नई मशीन तो है ही नहीं यहाँ पे, ठीक है। तो आपने फिजिकल एग्जामिनेशन, आप ऐसे भी चीज़ों को ढूंढ सकते हो, एरर और फ्रॉड निकाल सकते हो खुद जाके, खुद ढूंढ के, ठीक है, खुद देख के। ऑब्जर्वेशन, <clears throat> अब देखो ऑब्जर्वेशन में क्या होता है, वर्ड तो बहुत ईजी है लेकिन इसमें एक दिक्कत है। ऑब्जर्वेशन में कई बार क्या होता है ना कि आप चीज़ों को ढूंढ नहीं पाते, गलतियां इस तरीके से लिखी होती हैं या फिर की गई होती हैं कंपनियां में कि ढूंढना उसको मुश्किल हो जाता है। जैसे जो एग्जांपल आपकी बुक में है वही एग्जांपल ले लेते हैं। जैसे स्टॉक है, अभी हमने स्टॉक की बात की थी ना ऊपर, <clears throat> स्टॉक को कई बार क्या होता है कि स्टॉक ऐसी जगह रखा होता है जहाँ पे आप नहीं जा सकते, ठीक है। जैसे बहुत ज़मीन के नीचे स्टॉक रखा हुआ है, कुछ माइनिंग कंपनियां होती हैं ना, कोल माइनिंग कंपनियां होती हैं, या फिर मिनरल ऑयल निकालने की कंपनियां होती हैं जो अंदर से ऑयल निकालती हैं। तो ऑडिटर अंदर तो थोड़ी जाता देखने, वो जा ही नहीं पाएगा, उसकी तो हालत ख़राब हो जाएगी, ठीक है। और भी रिस्क होते हैं, और भी बहुत से बिजनेसेस होते हैं। केमिकल फैक्ट्रीज में <clears throat> कई बार क्या होता है, केमिकल फैक्ट्रीज में अगर आपने कहीं देखा हो या नहीं भी देखा हो, तो जो केमिकल के कंटेनर होते हैं वो तो जब केमिकल फाइनली बन जाता है तो एक जगह रख दिए जाते हैं, लेकिन जहाँ वो केमिकल बन रहा है वहाँ पे जहरीली गैसेस होती हैं, ठीक है। वो आपको कहेंगे कि आप अंदर नहीं जा सकते, आप देख लो बाहर से, हम बता देते हैं कि कैसे कैसे होता है। तो ऐसी जगह पे ऑडिटर क्या करेगा, अपना ऑब्जर्वेशन लगाएगा, अपना दिमाग लगाएगा, ठीक है, जजमेंट कर, जज करेगा कि यार इस हिसाब से एक दिन में दस कंटेनर का केमिकल बना रही है कंपनी, तो कल इसने बीस कंटेनर कैसे बना दिए। तो वो चीज़ों को, प्रोसेस को ऑब्जर्व करेगा, उसके हिसाब से अपना ओपिनियन देगा, ठीक है। Just a second, hello, okay. चौथा, <clears throat> इंक्वायरी एंड कॉन्फर्मेशन। देखो इंक्वायरी एंड कॉन्फर्मेशन ये नाम से ही प्रूफ हो रहे हैं, नाम से ही समझ में आ रहा होगा, नहीं भी समझ में आ रहा तो हम अच्छे से समझ लेते हैं और भी अच्छे से। इंक्वायरी करना, अब इंक्वायरी वर्ड से आपको ज़्यादातर ध्यान ये आ रहा होगा कि <coughs> पुलिस वाले आते हैं ना, इंक्वायरी करते हैं, हाँ भाई आप बताओ, हैं आपके घर से लाश मिली है, ठीक है, अरे मतलब ऐसा मत समझना, ऐसा मत कर देना, ठीक है। इंक्वायरी यानी आपने आप आपको कहीं दिक्कत लग रही है, सेल्स वाले बंदे से आपने क्या पूछा, आपको लग रहा है इस बंदे बंदा कुछ गड़बड़ कर रहा है, तो आप क्या कर सकते हो, उस बंदे से इंक्वायरी भी कर सकते हो कि हाँ मिस्टर ए सेल्स डिपार्टमेंट से आप इधर आओ, आप ज़रा ये ये चीज़ बताना कि आपने ये चीज़ कैसे करी। आप इंक्वायरी कर रहे हो, इंक्वायरी कर रहे हो, ठीक है, पूछताछ भी कर सकते हो आप। तो क्या क्या हो गया, पूछताछ, ठीक है।
ठीक है, पूछताछ भी आप कर सकते हो। एंड कॉन्फर्मेशन, अब कॉन्फर्मेशन क्या होता है सर? कॉन्फर्मेशन दोस्तों ऐसा होता है जनरली जो कंपनियों में हमें क्या लगता है, हमें कभी कभी किसी <coughs> लेजर पे या किसी कस्टमर पे, किसी क्रेडिट क्रेडिटर पे या डेटर पे डाउट होता है अगर कि यार ये वाला डेटर तो हमसे हर साल इतना माल खरीदता था, या फिर इस वाले क्रेडिटर से तो हमने इतना माल खरीदा होगा, लेकिन इसके क्रेडिट बैलेंस में ईयर एंड पे तो बहुत ज़्यादा बैलेंस आ रहा है। तो ऑडिटर क्या कर सकता है कि इस कंपनी के क्रेडिटर को एक लेटर भेज सकता है कि सर आप ज़रा बताइए कि आपके पास आपके रिकॉर्ड में जो इस कंपनी का बैलेंस है वो कितना है। उसके रिकॉर्ड में हम डेटर होंगे, हमारे रिकॉर्ड में वो क्रेडिटर है, तो दोनों का बैलेंस सेम होना चाहिए ना ईयर एंड पे। तो वो क्या कर सकता है, उससे उसका लेजर भी मंगवा सकता है, ठीक है, उससे कॉन्फर्मेशन मंगवा लेगा कि हाँ जी, वो आपको ये बता देगा कि हाँ सर मेरी बुक्स में ये बंदा डेटर खड़ा है पंद्रह लाख का, और हम अपनी बुक्स में देखेंगे कि डेटर कितने, क्रेडिटर कितने का खड़ा है। क्रेडिटर मान लो अगर खड़ा होगा बारह लाख का, तो हम क्या पूछेंगे कि भैया तीन लाख कहाँ गया, ठीक है। तो यानी हमने कंफर्मेशन ले लिया, कंफर्मेशन फ्रॉम, जनरली ये डेटर और क्रेडिटर के केस में ही लेते हैं, डेटर्स एंड क्रेडिटर्स, ठीक है। तो ये होती है कॉन्फर्मेशन। <clears throat> Competition, competition बताने की ज़रूरत ही नहीं है यार दोस्तों। कंपटीशन यानी बैलेंस शीट बन गई, पी एंड एल बन गया, इनकम टैक्स की कंपटीशन बना दी आपने, तो आप क्या देखोगे कि कोई कैलकुलेशन मिस्टेक तो नहीं है, टोटल तो सही से किया हुआ है। एसेट साइड आ रही है दस लाख की, <coughs> यहाँ पे आ रहा है लाइबिलिटी साइड आपका मान लीजिए आपने बीस हज़ार कम किया हुआ है, कहाँ गया, ठीक है। प्रॉफिट एंड लॉस में आपने प्रॉफिट कैलकुलेट गलत कर दिया, फॉर्मूला कहीं एक्सेल में बनती है ना बैलेंस शीट वगैरह, कहीं फॉर्मूला तो गलत नहीं लगा दिया। जब इनकम टैक्स कैलकुलेट किया तो हमें मान लीजिए हमारी कंपनी आ रही थी, कंपनी टैक्स हम आ रहे थे पच्चीस परसेंट की टैक्स स्लैब में, और हमारा जो अकाउंट है अकाउंटेंट है उस बंदे ने क्या कर दिया, तीस परसेंट टैक्स डाल दिया, तीस परसेंट वाली कंपटीशन कर दी, तो गलत हो गया ना। तो ये सब चीज़ें भी हम छोटे मोटे कैलकुलेशन भी चेक करेंगे, ठीक है। <clears throat> तो ये बहुत इजी पॉइंट थे <clears throat> जो आगे हमने ब्रीफ में भी दे रखा है, वो आपको रीड करके आना है। अब रीड करते समय आपको क्या क्या चीज़ें ध्यान रखनी है वो मैं हर एक पॉइंट में आपको बता देता हूँ। आपको रीड आउट पूरा करना है ताकि जब ये पेपर में आए तो आप पूरा लिख पाएँ, ठीक है।
चिंता मत करना, जब ऑडिट ख़त्म हो जाएगा, ऑडिट वाला पार्ट ख़त्म हो जाएगा, तब हम एक बार मोटा मोटा एक क्लास ऐसी रख लेंगे जिसमें जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो डिस्कस करें और उनको लिखना कैसे है वो भी डिस्कस करें, तो आपको एक ओवरऑल आइडिया मिल जाएगा लिखना कैसे है। ठीक है, कई बार पेपर में बच्चे गलत तरीके से ही लिख देते हैं, सिर्फ इसीलिए वो रह जाते हैं या फिर नंबर बहुत कम आते हैं। ठीक है, चलिए, तो इसमें आपको याद रखना है word examination the supporting document and record. ठीक है, इसमें ये लाइन आपको जरूर ध्यान रखनी है। ये this technique is also called as vouching. Second point में आपको ध्यान रखना है काउंटिंग एंड आइडेंटिफिकेशन, यानी आप गिनोगे चीज़ों को और आइडेंटिफाई करोगे कि हाँ वहाँ पे उस फैक्ट्री में वो नई मशीनरी आई है या नहीं आई है, उसे आप आइडेंटिफाई करोगे, देख के आओगे कि हाँ अच्छा हाँ चलो जी नई मशीनरी है रखी हुई है। ठीक है, और इसमें आपको ध्यान रखना है फिजिकल वर्ड, फिजिकल वर्ड तो खैर है ही हेडिंग में। इसमें देखो आप, ये देखो इसने क्या बताया, एसेट लाइक जैसे लैंड है, बिल्डिंग है, जो चीज़ें दिख सकती है ना फिजिकली एग्जिस्ट करती हैं, उनको आप फिजिकली जाके देख सकते हो। ऑब्जर्वेशन में मैंने क्या बताया था, जहाँ पे आपका जाना, आपका चेक करना मुश्किल हो, जैसे वो केमिकल फैक्ट्री का एग्जांपल लिया था, कोल माइनिंग का एग्जांपल लिया था, वहाँ ऑडिटर कैसे जाएगा, वो बेचारा वो लेबर काम थोड़ी उसने किया है, उस वो नीचे जाएगा वो सर्वाइव ही नहीं कर पाएगा, उसे दम घुट जाएगा उसका। तो ऐसी जगहों पे वो अपनी ऑब्जर्वेशन लगाएगा। ठीक है कि अगर इतना माल एक दिन में बन रहा है तो इतना क्या कितना बन सक आ, आ, चार दिन में कितना माल बना होगा, ऐसे ऐसे तरीक़ों से वो ऑब्जर्वेशन लगाएगा। तो इसमें आपको क्या ध्यान रखना है, इसमें आपको ध्यान रखना है स्टॉक का एग्जाम्पल लेना है। ठीक है, मैं जानबूझकर चीज़ें इसलिए बता रहा हूँ कि अगर आप ये चीज़ करोगे ना तो आपको नंबर ज़्यादा से ज़्यादा मिलेंगे। आप अपनी लैंग्वेज भी लिख सकते हो, लेकिन कोशिश करना कि अपनी जो लैंग्वेज आप लिखने में बनाओगे वो इन वर्ड्स को इंक्लूड करके बनाना जो मैं यहाँ पे हाईलाइट आपसे करवाऊंगा। ठीक है, ये देखो, auditor to count stock physically, जहाँ पे पॉसिबल नहीं है। ठीक है, जहाँ पे पॉसिबल नहीं और ऑडिटर का फिजिकली काउंट करना स्टॉक को, वहाँ पे आप ऑब्जर्वेशन अपनी लगा सकते हो। Next point, inquiry and confirmation. Inquiry and confirmation में जाने लिया है कि पूछताछ और बैलेंस का कन्फर्मेशन अपने क्रेडिटर से करवा लिया, हमारे बैंक से करवा लिया, बैंक से पूछ लिया भाई इसने तुमसे इतना लोन ले रखा है, देखो अपनी इसने अपनी बुक्स में दिखा रखा है कि दो करोड़ का लोन लिया है, क्या आप सब लोन ले रखा है? तो ऑडिटर क्या करता है, एक लेटर भेजता है अपने ऑडिटर की तरफ से, खुद की तरफ से अपने लेटर हेड पे एक कॉन्फर्मेशन लेटर लिखेगा कि इस इस कंपनी का मैं ऑडिटर हूँ और ये ये बैलेंस मुझे जानना है, इस इस डेट का बैलेंस जानना है, कितना लोन लिया है, जो भी चीज़ें उसे जाननी है वो उसको भेज देगा।
थर्ड पार्टी को, और वहाँ से थर्ड पार्टी उसे रिप्लाई कर देगी कि हाँ जी हमसे इसने इतना का लोन लिया है या नहीं लिया, ठीक है। तो इसमें आपको कौन सा वर्ड ध्यान रखने हैं, ये आप जनरली भी लिख सकते हो ये वाला पॉइंट, इसमें कोई इशू नहीं आएगा। आ, हाँ, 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 इसमें आपको याद रखना है written confirmation and certificate from third party, ये आपको लेना होगा, ठीक है। लिख लिखित में आपको सबूत चाहिए, लिखित में आप कॉन्फर्मेशन लोगे, लिखित में आप इंक्वायरी करोगे। कंपटीशन, कंपटीशन तो ये भी आप जनरली ले सकते हो, जो भी अकाउंटिंग एंट्रियां हैं, रिकॉर्ड्स हैं, उनकी टोटलिंग, उनकी एक्यूरेसी जानना कि वो एक्यूरेट हैं, एक्यूरेटली कैलकुलेट किए गए हैं या नहीं। सिंपल, ये आपको पढ़, ये आप एक बार रीड करना, कोई डाउट आएगा तो आप बताना, ठीक है। अदरवाइज में कोई वैसा इशू नहीं आता, डाउट नहीं आता, बहुत ईजी टॉपिक था।